हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने परिवार career update by engineer में। मैं हूं रंजन राज। उम्मीद करता हूं आप सभी बेहतर होंगे, स्वस्थ होंगे, बेहतरीन तरीके से आप अपनी तैयारी कर रहे होंगे। तो सभी भाइयों का, सभी दोस्तों का स्वागत है आज की क्लास में। जल्दी से भाई आप लोग एक बार हमारे साथ जुड़ जाएंगे और उसके बाद हम लोग अपने महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला शुरू कर रहे होंगे, ठीक है। तो जल्दी से एक बार सेशन को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ कि भाई क्लास शुरू हो चुकी है, जल्दी से आप लोग जुड़ जाइए। और आपको पता है टाइमिंग देखो भाई चेंज हो गया है। जो आपकी टाइमिंग आठ बजे थी वो अब आपकी चलती है, जो क्लास वो चलती है दो बजे, टू पी एम पर आपकी जो FITTER/MACHINIST/TURNER की क्लास है वो आपकी चलती है। हाँ दोस्तों, टाइम बदल दिए, कुछ रीजंस थे जिसके कारण टाइम बदलना पड़ा, तो आप इस टाइम जो है जुड़ सकते हैं, ठीक है। दो बजे से आपकी क्लास चलेगी दोस्त, आशीष ठेला वाला दो बजे से आपकी क्लास चलेगी, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर हमारी जो आज की क्लास है वो क्लास नंबर ट्वेंटी है। इसके पहले हमारी उन्नीस क्लासेस हो चुकी हैं, अगर आपने नहीं देखी तो आप देख लीजिएगा, ठीक है भाई, प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा। अब देखिए, कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं ज्वाइन कर सकते हैं। छह फरवरी से ही क्लासेस शुरू हो चुकी हैं हमारे एप्लीकेशन पर। एप्लीकेशन का नाम दोस्त वही है, सेम टू सेम जो हमारे चैनल का नाम है, यानी कि career update by engineer. Fitter theory का फुल कोर्स हम यहाँ पे कराएंगे। मास्टर बैच है, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सेल की कर रहे हो, एनपीसीएल की कर रहे हो, या आने वाली जो वैकेंसी है ALP टेक्नीशियन की कर रहे हो, और वहां पर आपके आता है फिटर, तो वहां पर आपको ये कंप्लीट जो है FITTER/MACHINIST/TURNER आपका क्या हो रहा होगा, इस बैच से कंप्लीट हो रहा होगा, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। पहला प्रश्न आपका क्या है भाई? पहला प्रश्न आपसे पूछा है कि जो फोर्जिंग है, फोर्जिंग है दोस्त, ये क्या है? फोर्जिंग जो है ये आपकी क्या है? एक मशीनिंग प्रोसेस है, एक टूल है, एक डाई कास्टिंग प्रोसेस है, या आपकी फर्नेसिंग एवं हैमरिंग है? बताइए दोस्त, जो फोर्जिंग है। चलिए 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 भाई, अब देखिए यहां पर क्या है, एक मशीनिंग प्रक्रिया, एक औजार और एक डाई कास्टिंग प्रक्रिया और फर्निशिंग एवं हैमरिंग। तो आप क्या कहोगे भाई, फोर्जिंग में आप क्या करते हो? फोर्जिंग में आप क्या करते हो? तो आप फर्निशिंग करते हो, यानी कि गर्म करते हो मेटल को, किसमें? फर्नेस में। और उसके बाद आप क्या करते हो? उसके बाद आप हैमरिंग करते हो। तो यही जो आपकी प्रक्रिया है, यही आपकी क्या कहलाती है दोस्त? यही प्रक्रिया आपकी फोर्जिंग कहलाती है। अब देखिए, सबसे जो महत्वपूर्ण प्रश्न फोर्जिंग से आपसे बनता है वो बनता है एनविल से। किससे प्रश्न बनता है भाई? एनविल से आपका प्रश्न बनता है। तो अगर मैं कहूं जो एनविल है, एनविल है ये क्या है, तो आप कहोगे कैसा टूल है। एनविल, एनविल क्या है? एक तरह का क्या है, टूल ही तो है। कैसा टूल है? तो आप कहोगे भाई ये सपोर्टिंग टूल है। कैसा टूल है? सपोर्टिंग टूल है। कैसा टूल है? सपोर्टिंग टूल है, ठीक है।
अब जो अगला प्रश्न इससे बनता है एनविल से कि किसका मटेरियल, इसका जो मटेरियल है बेसिकली, अब मटेरियल दो भागों में बांट सकते हो, एक हमारा ये पूरा ऊपर का पार्ट है और दूसरा आपका जो हो गया बेस हो गया। तो भाई ये जो ऊपर का पार्ट है अन्य मटेरियल का भी बना होता है, लेकिन जो सबसे ज्यादा बना होता है वो आपका होता है पिटवा लोहा। किसका बना होता है? पिटवा लोहा, यानी कि रोट आयरन का क्या होता है दोस्त, बना होता है। किसका बना होता है? रोट आयरन का बना होता है। इसका जो बेस है भाई, बेस यानी कि जो इसका बेस वाला स्ट्रक्चर है, ये जो बेस है ये किसका बना होता है? तो आप कहोगे ये कास्ट आयरन का बना हो सकता है, कास्ट आयरन या वुड का क्या हो सकता है दोस्त, लकड़ी का क्या हो सकता है, बना हो सकता है। कास्ट आयरन का बना हो सकता है, बेस माइल्ड स्टील का नहीं होता भैया। बेस इसका किसका होता है, कास्ट आयरन का या वुड का जो है आपका होता है, ठीक है। अब अगला जो पॉइंट इससे क्या बनता है, इसका जो वेट है, आप क्या कहोगे, इसका जो वेट है कहां से कहां तक मिलता है, वेट यानी कि भार, ठीक है। भार बताओ भाई, वेट जो इसका होता है कहां से कहां तक, या मास कह लो, कुछ भी कह लो यार, ठीक है। वेट जो होता है इसका ये कितना होता है, तो आप कहोगे 80 से 300 केजी। कहां से? 80 से 300 केजी तक होता है। और आप क्या कहोगे इसमें जो 150 केजी वाली एनविल है, अब बस कहां से पाई जाएगी भाई, 80 होगी छोटे कार्यों के लिए और बड़ी होगी कितने, 300 केजी जो होगी वो बड़े कार्यों के लिए प्रयोग की जाएगी। लेकिन अब जो सबसे ज्यादा भार वाली प्रयोग की जाती है वो कौन सी, 150 केजी। तो आप यहीं पे लिख लो 150 केजी वाली एनविल क्या होती है, 150 केजी वाली एनविल सबसे ज्यादा क्या की जाती है, प्रयोग की जाती है। सबसे ज्यादा क्या की जा सकती है भाई, सबसे ज्यादा जो है प्रयोग की जा सकती है। तो कुछ इतने पार्ट्स आपको याद रखने हैं, इतने जो पॉइंट्स हैं एनविल से ये आपको ध्यान रखने हैं। अगर आगे की बात करें दोस्त तो ये वाला क्या होगा, इस वाले पार्ट को बोलते हैं हॉर्न, इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं फेस, या आप इसी को हिंदी में क्या बोलोगे, पृष्ठ, ठीक है। अब देखिए ये जो यहाँ पर एक होल बना है, होल दो प्रकार का बना होता है। जो एनविल का फेस है इस पर दो प्रकार का, दो तरह का जो होल है ये आपका क्या होता है, बना होता है। पहला स्क्वायर होल होता है और दूसरा क्या होता है, राउंड होल होता है। ये जो स्क्वायर होल होता है या जो वर्गाकार होल होता है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं भाई, इसको हम लोग बोलते हैं स्क्वायर होल। क्या बोलते हैं, स्क्वायर होल। और जो सर्कुलर यानी कि राउंड शेप में जो होल बना रहता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्रिचल होल, ठीक है, प्रिचल होल। इसको क्या बोलते हैं, प्रिचल होल। अब दोनों का अलग अलग क्या है, अलग अलग पर्पज है।
अगर आप कहोगे जो स्क्वायर होल है तो स्क्वायर होल का प्रयोग जो है हार्डी हो गया। हार्डी अगर आप आगे पढ़ोगे, हार्डी क्या होता है, टूल होता है, हार्डी हो गया। या जो आपकी स्टेक्स होती हैं उनको क्या करने के लिए, सहारा देने के लिए स्टेक्स, स्टेक्स आप लोगों ने पढ़ी होगी ना, हाफ मून स्टेक, जो बीक आयरन स्टेक, ठीक है, तो उसका नीचे वाला भाग स्क्वायर शेप में ही होता है, वो इसी में फिट हो जाता है। इसके बाद ऊपर जो स्टेक का शेप है उसी शेप में आप कोई भी धातु चादर कार्य कर सकते हो, ठीक है भाई। चलिए, तो अब यहाँ पे हार्डी होल है, प्रिचल होल क्या है, प्रिचल होल सर्कुलर है। आप इसमें क्या कर सकते हो, किसी सर्कुलर पाइप को बेंड कर सकते हो। क्या करते हो, कर सकते हो दोस्त, किसी सर्कुलर पाइप, सर्कुलर पाइप को क्या कर सकते हो भाई, बेंड कर सकते हो, बेंड कर सकते हो, ठीक है। और भी कोई सर्कुलर जॉब, कोई सर्कुलर आपका टूल हो तो उसको क्या कर सकते हो, होल्ड कर सकते हो। तो ये क्या होते हैं, एनविल में दो तरह के क्या होते हैं, होल होते हैं। स्क्वायर वाले को क्या कहते हैं, हार्डी होल, ठीक है, हार्डी होल कहते हैं। और सर्कुलर वाले को क्या कहते हैं भाई, सर्कुलर वाले को प्रिचल होल कहते हैं, ठीक है। अब आपसे अगर मैं प्रश्न पूछूं कि सही रूप से कार्य करने के लिए, सही रूप से कार्य करने के लिए, सही रूप से कार्य करने के लिए एनविल की क्या होगी, एनविल की फर्श से ऊंचाई, एनविल की फर्श से ऊंचाई, फर्श से ऊंचाई जो है क्या होगी बताइए भाई। एनविल की जो फर्श से ऊंचाई होगी वो क्या होगी, ये आपको बताना है, ठीक है। चलिए भाई, बार बार दोस्त वही कॉपी पेस्ट मत करो, ठीक है ना। लगभग 80% कोर्स करा दिया गया था, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, जो बचा है आपको वो आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलिए, बार बार वही कॉपी पेस्ट करोगे तो कोई मतलब नहीं है उसका, ठीक है। और ना मैं आप तुमको एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि क्यों ऐसा हुआ, ठीक है भाई। तो आप अगर इधर क्लास पे ध्यान देंगे दोस्त तो ज्यादा सही रहेगा आपके लिए भी और मेरे लिए भी, ठीक है। चलिए, तो सही रूप से कार्य करने के लिए एनविल की फर्श से ऊंचाई कितनी होनी चाहिए भाई, तो आप कहोगे 700 mm। कितनी होनी चाहिए, ये एरो है, फर्श से ऊंचाई कितनी होनी चाहिए, 700 mm, या इसी को आप क्या लिख सकते हो, 70 सेंटीमीटर आप लिख सकते हो। क्या लिख सकते हो, 70 सेंटीमीटर आप लिख सकते हो। तो एनविल से भाई इतने कुछ प्रश्न पूछे जाते हैं, इतने प्रश्न को आप क्या करोगे, याद रखोगे। अच्छा, मैं आपसे पूछूं कि बताइए फोर्जिंग की बात चली, क्योंकि आगे अभी फोर्जिंग से और प्रश्न आने वाले हैं तो वहां पर इतना एक्सप्लेनेशन नहीं होगा। अगर मैं आपसे कहूं भाई कि फोर्जिंग है, फोर्जिंग में और बताओ दूसरा जो आपका टूल है स्वेज ब्लॉक, स्वेज ब्लॉक का उपयोग होता है।
अब बताओ स्वेज ब्लॉक का जो मटेरियल आपसे पूछा जाता है सबसे ज्यादा कि स्वेज ब्लॉक जो है किसका बना होता है। तीसरा आपका जो टूल होता है जिसे हम लोग हिंदी में क्या बोलते हैं, सड़सी, ठीक है, इंग्लिश में क्या बोलते हैं, टोंग्स, क्या बोलते हैं, टोंग्स, ठीक है। फोर्जिंग में आप गर्म जॉब को हैंडल करने के लिए, गर्म जॉब को इधर से उधर करने के लिए आप किसका उपयोग करते हो भाई, टोंग्स का उपयोग करते हो, सड़सी का उपयोग करते हो। तो बताओ ये जो है किसकी बनी होती है। सबसे पहले देखो जो स्वेज ब्लॉक है ये किसका बना होगा, तो आप कहोगे ये कास्ट आयरन, कास्ट आयरन या कास्ट स्टील का बना होता है। किसका बना होता है, कास्ट आयरन या कास्ट स्टील। कास्ट आयरन मतलब क्या हो जाएगा भाई, कास्ट आयरन मतलब आपका हो जाएगा ढलवा लोहा, ठीक है, और कास्ट स्टील का मतलब क्या हो जाएगा, ढलवा स्टील, ठीक है। जो आपका सड़सी होती है, जो टोंग्स होती है, किसकी बनी होती है, तो आप कहोगे माइल्ड स्टील, माइल्ड स्टील या किसकी बनी होती है, तो आप कहोगे कार्बन, कार्बन टूल स्टील की बनी होती है। किसकी बनी होती है, माइल्ड स्टील या कार्बन टूल स्टील की बनी होती है। तो कुछ इतने फैक्ट्स जो है भाई आप और याद रखो, ठीक है। चलिए मैंने आपको बताया दोस्त, जो डीजल और एमएमई की क्लास है वो उसको कंटिन्यू होने में एक से दो दिन का समय लगेगा। एक से दो दिन में जो आपकी डीजल और एमएमई की क्लास है जो एमसीक्यू वाली यूट्यूब पे चलती है वो कंटिन्यू आपकी हो जाएगी, ठीक है। चलिए चलिए भाई, अब दूसरा है प्रश्न कि फोर्जिंग ऑपरेशन में आप बताइए, फोर्जिंग ऑपरेशन में कार्यखंड पर कैसा फोर्स आप प्रयुक्त करते हैं। आपको बताओ क्या करते हो फोर्जिंग ऑपरेशन में, आप क्या करते हो, सबसे पहले मेटल को गर्म करते हो, फर्निशिंग करते हो, और उसके बाद आप क्या करते हो, उसके बाद उसको पीटते हो। किसकी सहायता से, हैमर की सहायता से, पावर हैमर की सहायता से, या कैसा भी। तो लगभग लगभग जो ज्यादातर कितना भी फोर्जिंग ऑपरेशन होगा उसमें आप कौन सा बल प्रयुक्त करोगे, तो आप कहोगे संपीड़न बल प्रयुक्त करेंगे। कैसा बल प्रयुक्त करेंगे, संपीड़न बल, यानी कि कंप्रेसिव फोर्स। तो कार्यखंड पर कैसा बल प्रयुक्त होता है भाई, कार्यखंड पर कैसा बल प्रयुक्त होता है, तो आप कहोगे कार्यखंड पर संपीड़न बल प्रयुक्त होता है। कैसा बल प्रयुक्त होता है, संपीड़न बल। भैया नीरज कुमार ए उत्तर गलत है, आशीष ठेला वाला ए उत्तर गलत है, ठीक है। जिन जिनके भी लोगों का ए उत्तर है उनका सभी का उत्तर क्या है, गलत है। क्या होगा भैया, फोर्जिंग में आप कैसा बल उपयोग करते हो, कैसा बल उपयोग करते हो, तो आप कहोगे कंप्रेसिव फोर्स। एनविल किस लिए होता है, एनविल पर रखकर आप हथौड़े से चोट करते हो, तो कैसा फोर्स हुआ, आप किसी पर चोट कर रहे हो तो कंप्रेसिव फोर्स हुआ। आगे बढ़ते हैं, अगला जो प्रश्न है, लो कार्बन स्टील की फोर्जिंग बनाने के लिए उचित तापक्रम कितना होता है, बताइए भाई। जो लो कार्बन स्टील है, लो कार्बन स्टील में कार्बन की मात्रा कितनी, कल पूरा मैंने आपको बताया था, लो कार्बन स्टील में कार्बन की मात्रा 0.15 से 0.30% होती है, ठीक है। चलिए तो क्या बताएंगे भाई कितनी होगी? लो कार्बन स्टील की फोर्जिंग बनाने के लिए जो उचित तापक्रम होगा कितना होगा? 1300 डिग्री सेंटीग्रेड होगा। कितना होगा भाई? 1300 डिग्री सेंटीग्रेड होगा। अगर रोट आयरन का पूछा जाए आपसे, आपसे पूछा जाए रोट आयरन यानी कि पिटवा लोहा का भाई बताइए, पिटवा लोहा यानी कि रोट आयरन का बताइए, रोट आयरन तो क्या हो जाएगा? ठीक है, इसी तरीके से मैं आपसे पूछूं दोस्त मृदु इस्पात का बताइए, माइल्ड स्टील का बताइए, तो बताइए क्या होगा? माइल्ड स्टील, दोनों का बताइए, दोनों का भी पूछा जाता है आपसे प्रश्न, तो ये आपको क्या करना है दोस्त, बताना है। हाँ भैया, मोटर मैकेनिक का एमसी का लेक्चर हो यूट्यूब पर, थोड़ा सा एक दो दिन के टाइम लगी, उसके बाद लेक्चर कंटिन्यू हो जाइए। मौली भाई एक दो दिन का टाइम लगेगा और उसके बाद आपका जो लेक्चर है वो कंटिन्यू हो जाएगा। ठीक है, पिटवा लोहा का कितना होगा बताइए, पिटवा लोहा का कितना होगा दोस्त बताइए। ठीक है, कितना होगा? 850 से 1300 डिग्री सेंटीग्रेड, और ये होगा 800 से 1250 डिग्री सेंटीग्रेड। ठीक है, तो पिटवा लोहा और माइल्ड स्टील का भी आप क्या करेंगे दोस्त, याद रखेंगे। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। बताइए निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ आघात वर्धनीयता का गुण प्रदर्शित नहीं करता है? थोड़ा सा ध्यान से जो है प्रश्न को पढ़ेंगे, ध्यान से प्रश्न को पढ़ेंगे, क्योंकि अगर आप थोड़ा जल्दबाजी में आप उत्तर देंगे तो कुछ न कुछ आप उत्तर गलत कर ले जाएंगे। ठीक है, आप उत्तर क्या कर ले जाएंगे भैया, गलत कर ले जाएंगे। तो बताइए निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ आघात वर्धनीयता यानी कि मैलिबिलिटी, किसका भाई, मैलिबिलिटी का जो गुण है, मैलिबिलिटी की जो प्रॉपर्टी है वो प्रदर्शित नहीं करता है, ये आपको बताना है। ठीक है भाई, चलिए बताइए। चलिए आशीष ठेला वाला ने उत्तर दिया है ए, ठीक है, सूरज का उत्तर है डी। अरे यार कैसे उत्तर कर रहे हो यार, ठीक है। चलिए आशीष ठेला वाला का उत्तर है लेड। ठीक है भाई, देखो जिनका लेड है उनका उत्तर सही है। अब आप कहोगे कि कास्ट आयरन भी नहीं करता, लेकिन दोस्त कास्ट आयरन कर सकता है थोड़ा बहुत। जैसे कि मैंने आपको कल एक प्रश्न आया था कि जो मेलेबल कास्ट आयरन है उसको कैसे बनाएंगे, कल एक प्रश्न आया था, कल जिन लोगों ने क्लास देखी होगी, तो वहां पे मेलेबल कास्ट आयरन आ गया, यानी कि बनाया जा सकता है। मेलेबल कास्ट आयरन को कैसे बनाया गया था, व्हाइट कास्ट आयरन की एनीलिंग करके। तो यानी कि मेलेबल कास्ट आयरन बनाया जा सकता है, उसका कोई चांस है मेलेबिलिटी प्रदर्शित करने का। क्यों? क्योंकि कार्बन की मात्रा दो से चार दशमलव छह सात प्रतिशत तक, तो दो प्रतिशत वाला जो कास्ट आयरन है वो कुछ न कुछ मेलेबिलिटी क्या करेगा, प्रदर्शित कर देगा। लेकिन जो सीसा है ये बिल्कुल प्रदर्शित नहीं करेगा। तो कौन सा पदार्थ आघात वर्धनीयता गुण प्रदर्शित नहीं करेगा? तो ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका ए यहां पर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं कि अब ये बताइए चार में से न्यूनतम तन्यता वाले पदार्थ का चयन आपको करना है।
न्यूनतम तन्यता, यानी कि जिसकी डक्टिलिटी क्या हो भाई, सबसे कम हो। इन चार पदार्थों में से आपका क्या करना है, न्यूनतम डक्टिलिटी वाले पदार्थ का चयन करना है। और डक्टिलिटी मतलब क्या, डक्टिलिटी पदार्थ का वह गुण। आप उत्तर लिखते रहिए, तब तक मैं इधर लिख दे रहा हूं कि डक्टिलिटी क्या है, डक्टिलिटी क्या है, तो आप क्या कहोगे, पदार्थ का वह गुण, पदार्थ का वह गुण जिसके कारण, आप क्या कहोगे, जिसके कारण उसे क्या किया जा सकता है भाई, जिसके कारण उसे तार के रूप में, तार के रूप में खींचा जा सकता है, तार के रूप में खींचा जा सकता है, वही क्या कहलाता है, मैलिबिलिटी, वही आपका क्या कहलाता है, डक्टिलिटी, खींचा जा सकता है, ठीक है, वही गुण क्या कहलाता है, वही गुण डक्टिलिटी कहलाता है, डक्टिलिटी कहलाता है। ठीक है भाई, बताइए क्या हो जाएगा इसमें, तो इसमें लोहा हो जाएगा दोस्त, क्या हो जाएगा, लोहा आपका उत्तर हो जाएगा सही। वैसे मेरे हिसाब से तो उत्तर कॉपर होना चाहिए, लेकिन ये पर जो प्रश्न पूछा गया ये यूपीआरएनएल की परीक्षा में पूछा गया, जो लोग यूपी से हैं वो जानते होंगे। यूपीआरएनएल की परीक्षा 2021 में जो हुई उसमें प्रश्न पूछा गया और वहां पर आयोग की तरफ से सही उत्तर क्या माना गया दोस्त, लोहा माना गया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ कि झटके या संघात को सहन करने की धातु के गुण को क्या कहा जाता है। The property of a metal to bear shock और इंपैक्ट इज कॉल्ड, क्या हो जाएगा दोस्त, स्टील कहां से हो जाएगा भैया, कैसे उत्तर दे रहे हो मेरे भाई, स्टील नहीं होगा, स्टील कैसे हो जाएगा, स्टील तो डक्टाइल होता है, डक्टिलिटी प्रदर्शित करता है आपका। ठीक है, चलिए तो क्या हो जाएगा, झटके या संघात को सहन करने के लिए धातु के गुण को क्या कहा जाता है, कठोरता यानी कि हार्डनेस, भंगुरता, ब्रिटलनेस, तन्यता, टेंसाइल। ठीक है, और अगला है चीमड़पन। चीमड़पन को इंग्लिश में क्या बोलते हैं भैया, चीमड़पन को इंग्लिश में बोलते हैं टफनेस। क्या बोलते हैं, टफनेस कहते हैं। बताइए इसमें से कौन सा सही हो जाएगा, यानी कि कोई ऐसी मेटल है जिस पर झटका पड़ता है तो बेंड नहीं होती या टूटती नहीं है, तो ऐसी प्रॉपर्टी क्या कही जाएगी, ऐसी प्रॉपर्टी मेटल की क्या कही जाएगी, बताइए भाई। चलिए टफनेस आपका उत्तर है भाई, टफनेस जो है उत्तर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, यानी कि चीमड़पन आपका उत्तर सही हो जाएगा। देखो भाई ये सभी जो प्रॉपर्टी है ये सभी कैसी प्रॉपर्टी है, मैकेनिकल, मैकेनिकल प्रॉपर्टी है। जो भी आपकी हार्डनेस है, ब्रिटलनेस है, डक्टिलिटी है, चीमड़पन है, ये सभी कैसी प्रॉपर्टी है, ये सभी आपकी जो मेटल है या स्टील है उसकी मैकेनिकल प्रॉपर्टी है। अगर मैं आपसे कहूं भाई कि यहाँ पे देखो जो फिजिकल प्रॉपर्टी है कौन कौन सी है, फिजिकल प्रॉपर्टी, यानी कि भौतिक गुण कौन कौन सा है, जैसे कि आप कहोगे जो उसका मास हो गया, ठीक है, डेंसिटी हो गया, मास हो गया, डेंसिटी हो गया, ठीक है, उसका रिलेटिव डेंसिटी हो गया, रिलेटिव डेंसिटी, ये सभी क्या हो जाएंगे, ये सभी आपके भौतिक गुण हो जाएंगे। केमिकल प्रॉपर्टी यानी कि रासायनिक गुण में क्या आ जाएगा बताइए, रासायनिक गुण में आपका क्या आ जाएगा, रासायनिक गुण, रासायनिक गुण में आपका क्या आ जाएगा बताइए, रासायनिक गुण में क्या आ जाएगा। तो आप आपके वैसे तो भैया आप हाइड्रोजन से क्रिया, ठीक है, अन्य चीजों से क्रिया हो तो रासायनिक गुण बहुत से हैं, लेकिन जो आपके काम की चीज है वो क्या है, तो आप कहोगे कोरोजन, ठीक है, कोरोजन यानी कि जो जंग लगता है, कोरोजन या रस्टिंग, ठीक है, रस्टिंग जिसे आप क्या बोलते हो, जंग जो लगता है, तो वो किसी धातु में जंग क्यों लगेगा या लोहे में जंग क्यों लगेगा, जब वो रासायनिक क्रिया करेगा। किससे, आप कहोगे जो एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन है और जो एटमॉस्फेयर में जलवाष्प है या पानी है, उससे जब क्रिया करेगा तो जंग लगेगा। तो रासायनिक गुण में केमिकल रिएक्शन, केमिकल प्रॉपर्टी में क्या आ जाएगा, जो कोरोजन आ जाएगा और रस्टिंग आ जाएगी, ठीक है भाई। चलिए, हाँ बिल्कुल सही है। अब आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ कि कास्ट आयरन कौन सी भट्टी में बनाया जाता है। भाई 20 बार प्रश्न बता चुका हूं आपको, इसका सही उत्तर बताना है और आज मैं इस भट्टी का फिगर भी आपको दिखाने वाला हूं, ठीक है। इस भट्टी का भाई फिगर भी मैं आपको आज दिखाने वाला हूं। तो बताइए, from which furnace is cast iron made, cast iron को किस भट्टी में बनाया जाता है। ब्लास्ट फर्नेस का भी बताइएगा, पुडलिंग फर्नेस का भी बताइएगा, एलडीएम का तो मुझे ही नहीं पता, और क्यूपोला का बताइएगा, ठीक है। और कास्ट आयरन का बताइएगा कि कास्ट आयरन किस भट्टी में बनाया जाएगा, ठीक है। चलिए डी उत्तर दे रहे हैं भाई, और डी उत्तर क्या है दोस्त, पूरी तरीके से आपका सही है, ठीक है। क्या हो जाएगा, कास्ट आयरन किस भट्टी में बनाया जाएगा, क्यूपोला में। पुडलिंग भट्टी में कौन सा बनाया जाएगा, तो आप कहोगे पिटवा लोहा, पिटवा लोहा यानी कि रोट आयरन। ब्लास्ट फर्नेस में क्या बनाया जाएगा, तो आप कहोगे पिग आयरन यानी कि कच्चा लोहा, पिग आयरन यानी कि कच्चा लोहा जो है आपका बनाया जाएगा, ठीक है। चलिए तो अब देखिए ये है आपका क्यूपोला फर्नेस, कुछ इस तरीके का जो क्या होता है क्यूपोला फर्नेस होता है। अब देखिए मेटल है, मेटल मतलब जिसको आपको पिघलाना है। क्यूपोला में क्या कास्ट आयरन बना रहे हो, ढलवा लोहा बना रहे हो, तो मेटल को पिघलाओगे, फिर उसके बाद सांचे में ढाल दोगे, हो गया आपका कास्ट आयरन। तो ये आपका मेटल हो गया। इसके बाद आपका क्या है, फ्लक्स। फ्लक्स क्या काम करता है भैया, गालक का काम करता है। फ्लक्स मतलब यहाँ पर वो वाला फ्लक्स नहीं, ठीक है, यहाँ पर जो सोल्डरिंग और ब्रेजिंग में है जो ऑक्सीडेशन से रक्षा करता है वो वाला नहीं, यहाँ पे फ्लक्स है, ये क्या करता है, गालक इसको बोलते हैं, गालक।
यानी कि जो भी मेटल है उसका जो मेल्टिंग पॉइंट है उसको कम करता है, यानी कि उसको गलाने में क्या करता है, मदद करता है। यहाँ पर जो फ्लक्स प्रयोग करता है उसको गालक बोलते हैं, उसके मेल्टिंग टेम्परेचर को कम करता है, जिससे जो मेटल है वो जल्दी पिघल जाती है। और कोक क्या करता है, अशुद्धि को कुछ कम करने का काम करता है, ये भी वही होता है। ब्रिक लाइनिंग क्या है, ब्रिक लाइनिंग भाई अगर लगी होती है, जिसे हिंदी में हम लोग क्या बोलते हैं, अग्निसह, अग्निसह ईंटों की लाइनिंग, अग्निसह ईंटों की लाइनिंग। इसका क्या मतलब हुआ भाई, ये जो अंदर की भट्टी के अंदर का टेम्परेचर है, ताप है, उष्मा है, उसको बाहर नहीं जाने देती हैं। ये आपके क्या लगे होते हैं दोस्त, ट्वीयर्स होते हैं, जिससे जो हवा है आपकी अंदर आती है और जो इससे आपका जो ईंधन है वो अच्छे से जल सके। यहाँ पर देखो एयर इनलेट है, ये बाकी आपका सारे चीज है, ये प्री हीटिंग जोन है, चार्जिंग फ्लोर है, चार्जिंग डोर है, यहीं से आप सारा चीज चार्जिंग डोर से ही डालते हो। ये आपकी स्टील सेल है, इसके ऊपर अग्निशा ईंटों की लाइनिंग लगी हुई है। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हो, नीचे एक सैंड की लेयर होती है। तो कुछ इस तरीके की किसकी संरचना होती है भाई, कुछ इस तरीके से जो आपकी क्यूपोला फर्नेस है, क्यूपोला फर्नेस है उसकी क्या होती है दोस्त, उसकी संरचना होती है। ठीक है, चलिए, हाँ ये बंगला ही है भैया, अगर रियल में देखे होगे तो बहुत बड़ी ये फर्नेस होती है। आपको लगता है क्या कि छोटी से भट्टी होगी, नहीं, ये हमारे कॉलेज में जो थी वही एक कमरे के बराबर थी, उसमें सीढ़ी लगी होती थी चढ़ने के लिए। ठीक है, मतलब काफी ज्यादा हाइट पे रहती थी, हमारे अपने कॉलेज की बात बता रहा हूँ। और बाकी जो इंडस्ट्री में प्रयोग होता होगा वो तो और बड़ी ये फर्नेस होती होगी, छोट, मतलब आप देख के थोड़ा सा आपको लगेगा कि यार ये क्या है। ठीक है, तो रियल लाइफ में अगर आप इसको देखोगे, मैं अपने कॉलेज की बात बता रहा हूँ, वो भी मतलब काफ़ी ऊंची थी, वहाँ पे सीढ़ी एक लगी थी चढ़ने के लिए, तब आप उसके ऊपर आप देख पाओगे। ठीक है, तो और जो प्लांट वगैरह में प्रयोग होती थी वो काफ़ी प्रयोग होती है अब भी जो है, आप प्लांट का देखोगे, प्लांट में मैंने भी नहीं देखा है, लेकिन जो होती होगी वो बहुत बड़ी होती होगी, बड़ी मतलब बड़े लेवल पे होती होगी। ठीक है, चलिए, हाँ आशीष बता रहे हैं बहुत बड़ी रहती, ठीक है भाई, चलिए। अच्छा ये बताओ दोस्त, अगर मैं आपसे कहूँ, जैसे आप कह रहे हो बहुत बड़ी रहती है, ठीक है, तो ये किस तरह की क्वांटिटी है बताओ। ठीक है, ये कैसी क्वांटिटी है? डर लग जाता है सेल में देखा हूँ, बिल्कुल भाई बिल्कुल सही है। ठीक है, क्योंकि बहुत बड़ी बड़ी भट्टियां होती हैं, ठीक है, वहां पे काम करना सबके बस की बात भी नहीं है दोस्त। ठीक है, चलिए अगला है, देखिए बताइए तांबा और टिन की मिश्र धातुओं को क्या कहा जाता है, बताइए भाई, बहुत ही इससे सिंपल प्रश्न दोस्त हो नहीं सकता। ठीक है, चलिए, अच्छा वो देख के ही जॉब छोड़ दिए, सही है भाई, अपने हिसाब से काम करो। ठीक है, जहां पर अच्छा लगे भाई वहीं काम करो। ठीक है, चलिए बताइए, बताइए। तांबा और टिन बहुत ही सिंपल प्रश्न है दोस्त। नीरज कुमार यार फिर उत्तर दे रहे हो यार गलत। तांबा और टिन, कॉपर और टिन की बात कर रहा है मेरे दोस्त, तो सी उत्तर क्यों दे रहे हो? ब्रास जो होता है, जो पीतल आपका होता है, ये किसका मिश्र धातु होता है? तो आप कहोगे कॉपर किसका मिश्र धातु होता है? नीरज भाई इधर देखो, प्रश्न का उत्तर गलत दे रहे हो। कॉपर एंड जिंक का मिश्र धातु होता है। कॉपर लगभग सेवेंटी प्रतिशत होता है, हालांकि प्रतिशत अलग अलग होता है, उसमें व्हाइट ब्रास होता है, अलग अलग तरह का ब्रास हो जाता है, लेकिन नॉर्मल जो होता है यही होता है। कॉपर सत्तर प्रतिशत और जिंक कितना होगा भाई? जिंक आपका होगा तीस प्रतिशत। जिंक कितना होगा? तीस प्रतिशत। अब आपसे कहा है copper and tin, copper and tin, तो आप क्या कहोगे? कॉपर एंड टिन का क्या होगा? ब्रांज हो जाएगा। कॉपर कितना होता है दोस्त? अट्ठासी प्रतिशत, और टिन यानी कि एसन कितना होता है? तो आप कहोगे बारह प्रतिशत। ठीक है, चलिए अब आगे कुछ बढ़ते हैं आपके महत्वपूर्ण तथ्यों की तरफ। महत्वपूर्ण तथ्य क्या है भाई? महत्वपूर्ण तथ्य में लिखिए, हेडिंग डालिए, एलॉइंग एलिमेंट ऑफ स्टील। यहां से प्रश्न बनता है, ज्यादा नहीं बनता, लेकिन आप अपनी जानकारी के लिए रखो, बहुत बढ़िया शानदार चीज है। क्या कहोगे भाई? Alloying elements, alloying elements of steel, यानी कि स्टील में आपको पता है स्टील में तो सबसे पहला एलिमेंट क्या हो गया एलॉइंग वाला, जिसके बिना स्टील बनेगी ही नहीं, वो है कार्बन। इसके अलावा बहुत सारी धातुएं अपनी आवश्यकता के अनुसार जो प्रॉपर्टी हमको चाहिए उसके अनुसार बहुत ढेर सारी धातुएं मिलाई जाती हैं, जैसे कि निकिल हो गया, क्रोमियम हो गया, वैनेडियम हो गया, टंगस्टन हो गया, ठीक है, मैग्नीज, कोबाल्ट, बहुत सारी धातुएं मिलाई जाती हैं। तो कुछ मेटल्स के बारे में जो स्टील में मिलाई जाती हैं वो क्या काम करती हैं, क्या स्टील में क्या उत्पन्न करती हैं, उसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा बताने वाला हूं। ठीक है भाई, चलिए पहला है आपका निकिल। पहला क्या है? निकिल। अब निकिल के देखो परसेंटेज के हिसाब से इसको बांटा गया है। अगर आप पांच प्रतिशत निकल मिलाओ, आप दस से पंद्रह प्रतिशत निकल मिलाओ, ठीक है, और आप फिर पच्चीस प्रतिशत निकल मिलाओ, तो तीनों का जो है अलग अलग प्रभाव पड़ेगा। तीनों का क्या होगा दोस्त? अलग अलग प्रभाव हमारी स्टील पर पड़ेगा। पांच प्रतिशत पर क्या होगा? तो आप ये क्या कर देगा, हार्डनेस एंड स्ट्रेंथ को क्या कर देगा, बढ़ा देगा। Hardness and strength, hardness and strength को क्या कर देगा, बढ़ा देगा। अगर आप क्या करते हो, पांच प्रतिशत निकल मिलाते हो, तो हार्डनेस और स्ट्रेंथ को, स्टील की हार्डनेस और स्ट्रेंथ को क्या कर देगा, बढ़ा देगा। अगला है, अगला है अगर दस से पंद्रह प्रतिशत के बीच में रहेगी तो स्टील आपका क्या हो जाएगा, ब्रिटल हो जाएगा। स्टील कैसा हो जाएगा भाई, ब्रिटल हो जाएगा, यानी कि भंगुर हो जाएगा। और पच्चीस प्रतिशत तक आप मिला दोगे तो जो स्टील है वो कैसा हो जाएगा, टफ हो जाएगा। टफनेस मतलब बढ़ जाएगी, टफनेस क्या होगी दोस्त, बढ़ जाएगी। तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे, टफनेस बढ़ जाएगी। और कैसा स्टील हमें मिलेगा, स्टेनलेस स्टील, यानी कि जो जंग जिसमें क्या हो ना लगे या जंग ना लगे वैसा स्टील बनाने के लिए। देखो हम लोग एक स्टेनलेस स्टील का कंपोजिशन पढ़ते हैं अट्ठारह आठ, तो वहां पे निकिल कितना होता है अट्ठारह प्रतिशत, यानी कि पंद्रह प्रतिशत से ज्यादा ही होता है, अट्ठारह से बीस पच्चीस के आसपास रहता है। तो पंद्रह के बाद अगर आप पच्चीस प्रतिशत तक मिलाते हो तो क्या हो जाएगी, टफनेस बढ़ जाएगी और स्टेनलेस स्टील हमारी हमको मिलेगी। कैसी स्टील, स्टेनलेस स्टील हमको हमारी मिलेगी। तो ये क्या है भैया, पहला हमारा तत्व था, पहला क्या तत्व था, निकिल। जानते रहिए अपनी जानकारी के लिए, कभी कभी यहां से जो प्रश्न है वो पूछ लेता है, ठीक है भाई। चलिए अगला है आपका क्रोमियम, दूसरा है आपका क्रोमियम। क्रोमियम मिलाने से क्या होता है भाई, तो आप कहोगे क्रोमियम मिलाने से क्या होगा, तो आप कहोगे हार्डनेस और टेंसाइल स्ट्रेंथ। हार्डनेस आपकी बढ़ जाएगी, हार्डनेस का मतलब समझ रहे हो ना भाई, कठोरता, hardness and tensile strength, tensile strength strength आपकी क्या होगी, बढ़ जाएगी। तो क्रोमियम हमारा क्या काम करता है, हार्डनेस और टेंसाइल स्ट्रेंथ को बढ़ाने का काम करता है। अट्ठारह क्रोमियम रहेगा, नहीं भैया अट्ठारह क्रोमियम रहेगा, अट्ठारह निकिल होता है यार, ठीक है। चलिए अट्ठारह आठ बताइए, बताइए भाई, आशीष ठेला वाला बता रहे हैं अट्ठारह आठ जो स्टील होती है उसमें बताइए निकिल होता है क्रोमियम होता है, बताइए कंफर्म करिए इसको, ठीक है। चलिए तो अब यहाँ पर अगला है आपका टंगस्टन, ठीक है, अगला है आपका टंगस्टन, अगला है टंगस्टन। टंगस्टन आप क्या मिला दो भाई, टंगस्टन अगर आप आठ प्रतिशत तक मिला दो, कितना मिला दो, आठ प्रतिशत तक, तो स्टील क्या होती है, बहुत ही हार्ड हो जाती है। स्टील बहुत क्या होती है, हार्ड हो जाती है। अच्छा बताइए टंगस्टन का जो आ, प्रदर्शित करते हैं, कैसे प्रदर्शित करते हैं, डब्लू से। टंगस्टन का भाई मेल्टिंग टेम्परेचर बताइए, टंगस्टन का तब तक आप लोग बताइए जो मेल्टिंग टेम्परेचर है, मेल्टिंग टेम्परेचर या मेल्टिंग पॉइंट, पिघलने वाला जो पॉइंट है, ये कितना होता है बताइए। चलिए हाँ भाई सही है, इसको कर लो। अट्ठारह प्रतिशत आपका क्या हो जाएगा क्रोमियम, और आठ प्रतिशत आपका क्या हो जाएगा निकिल। आठ प्रतिशत क्या हो जाएगा आपका निकिल हो जाएगा, ठीक है। तो इसको जो है भाई सही कर लो। तो मेल्टिंग टेम्परेचर बताइए कितना होगा, चौंतीस सौ, हाँ चौंतीस सौ अस्सी होगा, चौंतीस सौ से पैंतीस सौ के बीच में। तो आप क्या कहोगे चौंतीस सौ अस्सी डिग्री सेंटीग्रेड क्या होता है भाई, टंगस्टन का क्या होता है, टंगस्टन का मेल्टिंग पॉइंट होता है, ठीक है। अगर मान के चलो आप पंद्रह प्रतिशत यहां पर मिला देते हो, क्या करते हो आप पंद्रह प्रतिशत अगर टंगस्टन मिला देते हो तो जो स्टील है उसकी मशीनिंग आप नहीं कर पाओगे, यानी कि वो इतनी हार्ड हो जाएगी कि उसकी मशीनिंग आप नहीं कर पाओगे। स्टील की मशीनिंग आप क्या लिखो, स्टील की मशीनिंग क्या कर सकते हैं, नहीं कर सकते, स्टील की मशीनिंग नहीं कर सकते अगर पंद्रह प्रतिशत तक आपने क्या मिला दिया, टंगस्टन मिला दिया। पंद्रह प्रतिशत तक आपने क्या मिला दिया भाई, टंगस्टन मिला दिया, ठीक है। चलिए और भी कुछ बता दूं यार कि नहीं, इतना ही, चलो अभी के लिए इतना ही रखो, ठीक है, अभी के लिए इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट क्लास में और देखेंगे। अगला देखिए प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा बहुलक बुलेट प्रूफ खिड़की बनाने में उपयोग किया जाता है। अब जो हॉलीवुड के शौकीन वौकीन होंगे, पिक्चर देखने वाले, उनको क्या होगा भाई पता होगा, उन्होंने पढ़ा नहीं होगा तो कहीं ना कहीं सुना तो होगा, ठीक है। तो निम्नलिखित में से बताइए कौन सा बहुलक यानी कि कौन सा polymer use to making bullet proof window, bullet proof खिड़की बनाने के लिए किया जाता है, जिसमें हमारे मोदी साहब चलते हैं या जो बड़े बड़े जो लोग हैं चलते हैं बुलेट प्रूफ में, वो किसमें किसकी बनाई जाती है भाई बताइए, ठीक है, किसकी बनाई जाती है। चलिए ए उत्तर आ रहा है भाई, बताइए वो उत्तर सही है कि नहीं, ठीक है, ए उत्तर आपका सही है क्या? चलिए डी उत्तर आया है संजय एलपी का, रवि का उत्तर आया है सी, ठीक है। चलिए सूरज का उत्तर आया, सूरज ऐसे क्यों कर रहे हो यार, पहले ए उत्तर दिए फिर डी उत्तर दिए, तुम्हारी चोरी पकड़ी गई यार, तुम पहले ए उत्तर दिए फिर डी उत्तर दिए, ऐसा कैसे हो सकता है? आप अपना उत्तर बदल रहे हो कि कोई ना कोई तो सही हो ही जाएगा, ठीक है। चलिए सुबह वाली क्लास बंद नहीं रहेगा तो बहुत जल्दी शुरू हो जाएगा, डीजल और एमएमबी का क्लास एक से दो दिन में शुरू हो जाएगा, ठीक है। क्या बता दीजिए भैया, क्या बता दीजिए, क्या बता दीजिए दोस्त, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या कहोगे, पॉलीकार्बोनेट, क्या हो जाएगा, पॉलीकार्बोनेट, ठीक है। एक पिक्चर है भैया, पिक्चर कौन सी है, पिक्चर है आपकी विवेगम, ठीक है, कौन सी पिक्चर है आपकी, विवेगम। किसकी पिक्चर है, अजीत की, ठीक है, अजीत जो एक साउथ का हीरो है बुढ़ा सा, उसी की जो है क्या है पिक्चर है।
और इसी में ये वर्ड आप सुनोगे, ठीक है। अब एग्जैक्ट तो कहाँ से, जब इसकी दुश्मनी हो जाती है इसके दोस्त से, इसके दोस्त इसको मारने का प्रयास करता है, फिर ये वापस जाता है, दोस्त पे अटैक करता है बंदूक से, तो कहता है, इसका दोस्त कहता है कि भाई हमारा ये ग्लास कैसा है, बुलेट प्रूफ है, पॉलीकार्बोनेट ग्लास का बना है। तो वहीं पे ये वर्ड आता है पॉलीकार्बोनेट ग्लास। तो अजीत कहता है हाँ भाई मुझे पता है कि ये पॉलीकार्बोनेट ग्लास का बना है, लेकिन अगर सात बार एक ही जगह आप गोली क्या करो मारो तो क्या हो जाएगा, ग्लास टूट जाता है। तो ये जो है वर्ड सुनना है भाई, तो इसको जो है देखो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ कि निम्नलिखित में से किसमें एक में रजत नहीं होता, यानी कि सिल्वर नहीं होता। Which one of the following will not contain silver, बताइए भैया। Horn silver, German silver, ruby ruby silver या लूनर कास्टिक, जल्दी से बताओ दोस्त। एडवांस क्वेश्चन लाइए भाई, मैं अपने हिसाब से एडवांस और सिंपल लाऊंगा, ठीक है दोस्त। अगर आप शुरू से क्लास से जुड़े होगे तो आपको पता है मैंने कहा था पच्चीस से तीस क्लासेस बेसिक क्वेश्चन की रहेंगी और उसके बाद एडवांस की पांच से दस क्लासेस रहेंगी। तो अगर आपको लगता है दोस्त ये बेसिक है तो आप एडवांस का वेट करिए, जब एडवांस वाली आएगी तो उस पर लिखा रहेगा एडवांस क्वेश्चन या हार्ड क्वेश्चन, तब आप देख लीजिएगा, ठीक है भाई। चलिए चलिए रवि भाई अभी आपका एक उत्तर गलत आया था, ठीक है। अगर ये सिंपल क्वेश्चन है तो आपके हर प्रश्न का उत्तर यहाँ पर सही होना चाहिए, ठीक है। और अभी आपने इसके पहले जो एक प्रश्न था उसका उत्तर भाई गलत दिया था, इसका मतलब आप अगर प्रश्न का उत्तर नहीं सही दे पा रहे हैं तो आपको अभी यहाँ पर इसको देखने की जरूरत है। और देखो भाई हर चीज का क्या होता है, एक प्रोसेस होता है, ठीक है। हर चीज का क्या होता है, एक प्रोसेस होता है कि कैसे सीढ़ी बाय सीढ़ी, स्टेप बाय स्टेप हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगर आप सोचोगे हम डायरेक्ट कूद के पहुंच जाएं आसमान पे तो फिर उतनी ही तेजी से आप गिर जाओगे। तो इस वजह से जो प्रोसेस होता है दोस्त, जो टीचर का होता है नजरिया वो अलग होता है। मैंने आप अगर क्लास से आप शुरू से जुड़े हुए होंगे तो मैंने पहले ही बताया था कि शुरू से पच्चीस से तीस क्लासेस हमारी बेसिक की होंगी, उसके बाद आठ से दस क्लास मैं एडवांस की आपकी करा दूंगा और आपका जो एमसीक्यू है वो तैयार हो जाएगा, ठीक है भाई। चलिए तो यहाँ पर क्या हो कहोगे, किसमें से एक में रजत नहीं होता भाई, बताइए बताइए। अनिल प्रजापति ले रहे हैं दस का बी, जर्मन सिल्वर, ठीक है। चलिए भाई डीएस खन्ना दे रहे हैं डी, रोहित बी, ठीक है। चलिए चलिए सभी का लगभग उत्तर क्या है, सही है, सभी का उत्तर सही है। तो ये आपका क्या है, जर्मन सिल्वर। अब बता दो भाई इसमें जर्मन सिल्वर में होता ही क्या है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन नहीं आते भैया यार, तुम उत्तरवा तो दो यार, उत्तर तो दो पहले। ऐसे क्वेश्चन नहीं आते, वैसे क्वेश्चन नहीं आते, जैसे आते हैं भाई पढ़ लो ना। हम कहाँ कर रहे हैं भाई, तुम यहाँ क्लास देखो दोस्त, आप पढ़ लीजिए जहां से क्वेश्चन आते हैं, एग्जाम निकाल लीजिए, काहे परेशान है आप यहाँ पर, ठीक है। एक भी उत्तर अभी जो है आया नहीं आपका, ठीक है। और इसके पहले एक देखा था, एक प्रश्न भी आया था, उसमें उत्तर गलत था। ऐसे क्वेश्चन नहीं आते, वैसे क्वेश्चन नहीं आते, सिंपल क्वेश्चन करा रहे हो, बेसिक क्वेश्चन करा रहे हो, ठीक है। चलिए बताइए, जर्मन सिल्वर आपका हो जाएगा। जर्मन सिल्वर का कंपोजिशन क्या होगा? जर्मन सिल्वर का कंपोजिशन क्या होगा? तो आप कहोगे कॉपर होता है, जिंक होता है और क्या होता है भाई, निकिल होता है। किसी को इसका परसेंटेज पता है तो बताइए, किसी को इसका परसेंटेज पता है तो बताइए। प्रश्न की बात नहीं है भाई, प्रश्न के साथ जो एक्सप्लेनेशन है उसको भी तो देखो, ठीक है। प्रश्न अब इस तुमको कहां से कौन इसको बताएगा भाई, एक्सप्लेन करेगा बताओ, कौन क्यूपोला फर्नेस तुमको बताएगा, ठीक है। फर्जी के यार बकवास करने आ जाते हो बस, ठीक है। यहाँ पे इतना एक्सप्लेन कर दिया एनविल से, यहाँ पे ये सारी चीजें एक्सप्लेन कर दिया। तुम ये देखो ही मत कि प्रश्न क्या है, उसके साथ जो एक्सप्लेनेशन एक्स्ट्रा चीजें मिल रही हैं वहां से तो प्रश्न बनेगा भाई, ये तो मानते हो, ठीक है। चलिए चलिए, हाँ सही बात कह रहे हो, कोई मतलब नहीं है, फालतू की बकवास और कोई मतलब नहीं। तो बताइए भैया, कॉपर, जिंक और निकिल का परसेंटेज ही बता दो। कुछ नहीं, एक रत्ती का पता नहीं है, बस बेसिक क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन नहीं आते, ठीक है। चलिए, तो कॉपर कितना हो जाएगा भाई, साठ प्रतिशत हो जाएगा, जिंक कितना हो जाएगा बीस, और निकिल आप लिख लो बीस, या जाने दो यार परसेंटेज मत ही लिखो, बस कॉपर ये समझो, ठीक है। नहीं तो परसेंटेज किताब में अलग अलग दिया रहता है, फिर आप लोग बाद में कहते हो। तो पिग आयरन क्या होता है? पिग आयरन बताइए क्या होता है? लोहे का नब्बे प्रतिशत शुद्ध रूप होता है, या लोहे का पंचानवे प्रतिशत शुद्ध रूप होता है, या, या लोहे का निन्यानवे दशमलव नौ प्रतिशत क्या होता है, शुद्ध रूप होता है, ठीक है। चलिए, तो अब यहाँ पे क्या है, चलिए अब यहाँ पे क्या है, तो पिग आयरन क्या होता है दोस्त, लोहे का अशुद्ध रूप होता है। लोहे का शुद्ध रूप की बात करें तो लोहे का शुद्ध रूप की अगर बात करें तो क्या होगा, लोहे के शुद्ध रूप की बात करें तो कौन सा होगा, तो आप कहोगे पिटवा लोहा। क्या कहोगे भाई, पिटवा लोहा, ठीक है, यानी कि रोट आयरन। रोट आयरन आपका किस भट्टी में बनाया जाता है भाई बताइए, कई बार आपको बता चुका हूं। रोट आयरन किसमें बनाया जाएगा, तो आप कहोगे पुडलिंग फर्नेस में, पुडलिंग फर्नेस में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। कि बताइए निम्नलिखित में से कौन सी केस हार्डनिंग की प्रक्रिया नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सी केस हार्डनिंग की प्रोसेस नहीं है? नॉर्मलाइजिंग है, कार्बराइजिंग है, साइनाइडिंग है या नाइट्राइडिंग है भाई, ये आपको बताना है, ठीक है। चलिए बताइए। हाँ, रोट आयरन में भाई 99.9% होता है, बिल्कुल सही है, ठीक है। चलिए चलिए, तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, नॉर्मलाइजिंग हो जाएगी। अच्छा बताइए, कार्बोराइजिंग में इसको कार्बोराइजिंग क्यों कहते हैं, कार्बोराइजिंग क्या कहते हैं? देखो अब यहाँ पे केस हार्डनिंग की प्रक्रिया है। केस हार्डनिंग की प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं दोस्त, सरफेस हार्डनिंग भी कहते हैं। क्या कहते हैं? सरफेस हार्डनिंग। क्या कहते हैं भाई? सरफेस हार्डनिंग भी कहते हैं। अब कार्बोराइजिंग इसको क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें कार्बन के द्वारा, इसमें कार्बन के डिपोजिशन द्वारा, कार्बन के डिपोजिशन द्वारा, कार्बन के डिपोजिशन या पेनिट्रेशन, पेनिट्रेशन द्वारा क्या किया जाता है, सतह को हार्ड किया जाता है। जो सरफेस है उसको हार्ड किया जाता है, सतह को हार्ड किया जाता है। किसमें? कार्बोराइजिंग। ठीक है, बताओ इसके लिए किस मटेरियल का उपयोग किया जाता है? तो इसके लिए आप कहोगे जो मटेरियल है वो कौन कौन सा होता है भाई? तो मटेरियल आपका होता है कार्बन ब्लैक। यहीं पे क्या लिख लो, मटेरियल कौन सा होगा, कार्बन ब्लैक हो जाएगा आपका। ठीक है, इसी में आपका चारकोल हो जाएगा। ठीक है, इसी में आपका मोलासेस मटेरियल होता है, मोलासेस हो जाएगा। इन सभी को लेकर कितने डिग्री तापमान तक, लगभग 900 से 950 डिग्री सेंटीग्रेड तक। कहां तक भाई? 900 से 950 डिग्री सेंटीग्रेड तक क्या कहते हैं, गर्म करते हैं, जिससे इसमें जो कार्बन होता है वो सतह में ऊपरी, यानी कि जिस भी धातु को आपको हार्ड होता है करना होता है, उसके ऊपरी सतह में क्या होता है, चला जाता है। उसकी ऊपरी सतह में क्या होता है भाई, चला जाता है। तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्त, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इसी को हम लोग बोलते हैं कार्बोराइजिंग। अगर आप लोग बात करोगे किसकी, साइनाइडिंग ही बाद में बताऊंगा, पहले इसको नाइट्राइडिंग देखो। नाइट्राइडिंग में मैं आपसे पूछूं किस गैस का उपयोग करते हो, तो आप कहोगे सर हम अमोनिया गैस का उपयोग करते हैं। अमोनिया गैस जब टूटता है बाद में तो N2 पे टूटता है, यानी कि नाइट्रोजन में। और इससे इसमें आप क्या करते हो, नाइट्रोजन के द्वारा क्या करते हो भैया, नाइट्रोजन के द्वारा आप सतह को हार्ड करते हो। क्या करते हो, नाइट्रोजन के द्वारा भाई सतह को हार्ड करते हो। ठीक है, चलिए चलिए अब भाई इधर ध्यान दीजिए, क्या करते हो, नाइट्रोजन के द्वारा सतह को हार्ड करते हो। अब ये क्रिया कितने डिग्री पर, तो लगभग लगभग 560 डिग्री सेंटीग्रेड पर। भट्टी में आप क्या करोगे, 560 डिग्री सेंटीग्रेड पर मेटल को रख दोगे और उसके बाद उसमें अमोनिया गैस प्रवाहित करोगे। तो अमोनिया गैस प्रवाहित होने के कारण क्या होगा, ये जो N2 में टूट जाएगी और नाइट्रोजन क्या होगा, नाइट्रोजन आपकी सतह पर पेनिट्रेट होगा और आपकी जो सरफेस है वो क्या हो जाएगी, हार्ड हो जाएगी। ठीक है, चलिए, हाँ ये साइनाइडिंग में क्या है कि सबसे ज्यादा हार्ड सतह प्राप्त होती है, लेकिन इसमें कुछ डिसएडवांटेज है। पहला डिसएडवांटेज ये है कि प्रोसेस क्या है, महंगी है। अब डिसएडवांटेज आप लिखाऊंगा नहीं, आप सुन लो। ये प्रोसेस क्या है दोस्त, महंगी है और इसमें क्या लगता है, समय बहुत लगता है। जैसे आपके मान चलो पार्ट पर मैं पढ़ाऊंगा आपको 90 से 100 घंटे तक प्रवाह कराना पड़ता है, तो प्रोसेस क्या है, बहुत ज्यादा महंगी है।
साइनाइडिंग में क्या होगा? अब जैसे देखो कार्बोराइजिंग में कार्बन प्लस कार्बन कर रहे थे, नाइट्राइडिंग में नाइट्रोजन द्वारा सतह को हार्ड कर रहे थे, साइनाइडिंग में क्या करोगे? Carbon plus nitrogen, carbon plus nitrogen दोनों द्वारा क्या किया जाता है? सतह को हार्ड किया जाता है, दोनों द्वारा सतह को हार्ड किया जाता है, दोनों द्वारा सतह को हार्ड किया जाता है। तो ये आपका क्या हो गया? ये आपका साइनाइडिंग हो गया। इसके अलावा आपका जो दो प्रोसेस और होते हैं, फ्लेम हार्डनिंग, उससे क्या प्रश्न बनता है, उसमें किस गैस का उपयोग किया जाएगा? तो आप कहोगे ऑक्सीएसिटिलीन जो गैस है उसका उपयोग किया जाता है, और उसमें किस फ्लेम का उपयोग किया जाता है? तो आप क्या कहोगे? कार्बोराइजिंग फ्लेम का उपयोग किया जाता है। तो भाई इतने प्रश्न जो है आपसे पूछते हैं, ठीक है, इतने प्रश्न आपसे जो है पूछा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं कि एनीलिंग विधि एक विधि है जिसमें स्टील को अपर क्रिटिकल टेम्परेचर तापमान से अधिक तापमान पर गर्म किया जाता है और उसे ठंडा किया जाता है। कहां पर ठंडा किया जाता है भाई बताओ? खुली हवा में, राख या रेत में ढककर, पानी में तुरंत डुबोकर या तेल में तुरंत डुबोकर, बताइए। हाँ टाइम बहुत लेता है भाई, टाइम बहुत लेता है। जो आपका नाइट्राइडिंग वाला प्रोसेस है ये आपका क्या है, टाइम बहुत लेता है। जल्दी जल्दी दोस्त थोड़ा सा प्रश्न का उत्तर देंगे, ठीक है। चलिए क्या हो जाएगा आपका? राख या रेत में। क्यों? क्योंकि एनीलिंग में आप क्या करते हो भाई, एनीलिंग में आप किसी भी मेटल को या स्टील को सॉफ्ट करते हो या मशीनेबिलिटी को बढ़ाते हो या मशीनन योग्यता को क्या करते हो, बढ़ाते हो। तो इसमें क्या है, एनीलिंग में अपर क्रिटिकल टेम्परेचर के ऊपर आपने गर्म कर दिया, अब उसको ठंडा करना है तो बहुत धीरे धीरे ठंडा करना है। तो पहला प्रोसेस ये हो सकता है कि राख या रेत में ढक दो आप ताकि वो धीरे धीरे ठंडा हो। दूसरा क्या है, भट्टी में ही आप रख दो और भट्टी को बंद कर दो, धीरे धीरे आपका फर्नेस का तापमान कम होगा और उस जो मेटल है वहां जो आपने रखा है धीरे धीरे उसका भी तापमान कम होगा। तो ऐसा भी आप कर सकते हो। अगला है आपका केस हार्डनिंग की वह प्रक्रिया जिसमें बाहरी सतह को कार्बन की मात्रा में वृद्धि करके कठोर बनाया जाता है। तो भाई ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, कार्बन की मात्रा, कार्बन की मात्रा में जब आप वृद्धि करो, वृद्धि करोगे तो ऐसी क्या हो जाएगा, कार्बोराइजिंग। अभी बताया है, अभी देखो भाई यहाँ पर बताया है कि आप क्या करते हो, जब कार्बन की मात्रा में वृद्धि करके सतह को हार्ड करते हो तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, कार्बोराइजिंग कहते हैं। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। कठोर इस्पात की टेम्परिंग से, टेम्परिंग से बताइए क्या होता है। कठोर इस्पात की जो टेम्परिंग है, टेम्परिंग से क्या कम होता है, भंगुरता कम होती है, शॉक रेजिस्टेंस कम होता है, मशीनेबिलिटी कम होती है, या आपकी जो डक्टिलिटी है वो आपकी कम होती है। जल्दी जल्दी प्रश्न को उत्तर देंगे भाई, ठीक है। चलिए तो आप क्या कहोगे, जो कठोर इस्पात की टेम्परिंग से क्या कम होता है? तो सिंपल सा प्रश्न है भाई, आप कहोगे क्या कम होता है, भंगुरता कम होती है। क्या कम होता है, भंगुरता जो है वो आपकी क्या होती है दोस्त? कम होती है, भंगुरता यानी कि ब्रिटलनेस। ठीक है, तो ये कठोर इस्पात की टेम्परिंग से क्या होती है, जो ब्रिटलनेस है ये कम होती है। आगे बढ़ते हैं, वर्कपीस की वह अधिकतम लंबाई क्या है जिसे लेथ मशीन पर काम में लिया जा सकता है? तो भाई वर्कपीस की अधिकतम लंबाई क्या होती है? केंद्रों के बीच की लंबाई, यानी कि जो केंद्रक आपके लगे होते हैं, मान के चलो जो हेड स्टॉक पे आपका केंद्रक लगा है या जो हेड स्टॉक पे आपका सेंटर लगा है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? उसको हम लोग बोलते हैं लाइव सेंटर। ठीक है, लाइव सेंटर। और जो आपका इधर लगा होता है टेल स्टॉक पर, इसको हम लोग क्या बोलते हैं भाई? इसको हम लोग बोलते हैं डेड सेंटर। तो केंद्रों के बीच की लंबाई, केंद्रों के बीच जितनी लंबाई है, जितनी लंबी आप जॉब को पकड़ सकते हो, वही क्या है भाई, वही लेथ पर काम में लिए जाने वाली लंबाई है वर्क पीस की, और वही क्या है, अधिकतम लंबाई। तो ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्त, सही हो जाएगा। अगला बताइए, क्रॉस स्लाइड का जो कार्य है वो क्या है? ठीक है, टफनेस क्या होता है भाई? टफनेस बढ़ाता है। हाँ भाई, हो सकता है टफनेस बढ़ाता है। किसका टफनेस बढ़ाता है बताइए? स्टील का जो टफनेस है वो बढ़ता है क्या करने से? टेम्परिंग करने से, टेम्परिंग करने से। और जब हार्डनिंग आप करते हो तो हार्डनिंग करते हो तो एक स्ट्रक्चर बनता है जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, मार्टेनसाइट स्ट्रक्चर। क्या कहते हैं? Martensite structure. मार्टेनसाइट स्ट्रक्चर के बनने से जो आपकी स्टील है वो ब्रिटल हो जाती है। फिर जब आप उसकी टेम्परिंग करते हो तो उसकी टफनेस बढ़ जाती है या टफ हो जाता है, चीमड़ हो जाता है। तो देखो ब्रिटल में क्या है, लोड पड़ने पर टूट जाएगा, लेकिन चीमड़ में क्या होगा, लोड पड़ेगा, शॉक पड़ेगा तो आपका वो टूटेगा नहीं, और यही हम चाहते हैं। ठीक है, तो क्रॉस स्लाइड का काम क्या करता है भाई? टेल स्टॉक के लिए फीड की आपूर्ति करता है क्या? नहीं। चक के लिए करता है? नहीं। उपकरण के लिए फीड की आपूर्ति, यानी कि supply to feed to the equipment. आप कहोगे टूल पोस्ट ज्यादा सही होगा। टूल पोस्ट किसके ऊपर लगा होगा? कंपाउंड रेस्ट के ऊपर, उसके नीचे क्रॉस स्लाइड, उसके नीचे कैरिज, ये सारा प्रोसेस होता है। आप यहाँ पे लेथ का फिगर देखिए, ये देखिए क्या है दोस्त, लेथ का फिगर है। क्या है, शॉर्ट फॉर्म में समझ लीजिए, ये आपकी फीड रॉड, रॉड है, ये आपका कैरिज है। पूरा जो टूल को फीड देने का मैकेनिज्म होता है या टूल को चलाने का मैकेनिज्म होता है, वो पूरा क्या होता है, कैरिज में। और कैरिज का ये जो आगे वाला भाग है, इसको हम लोग क्या कहते हैं भाई, इसको हम लोग कहते हैं एप्रन। ठीक है, एप्रन। ये आपका बेड हो गया। बेड किसका बना होता है, लेथ का जो बेड होता है ये किसका बना होता है, कास्ट आयरन का। इस पर लीड स्क्रू में कौन सी थ्रेड कटी होती है, तो आप कहोगे एकमे थ्रेड। एकमे थ्रेड जो ये फेमस कुछ क्वेश्चन है ये मैं आपको बता रहा हूँ। और एकमे थ्रेड का जो एंगल है वो कितना होता है भाई, 29 डिग्री।
ये आपका चक यहाँ पर लगा होता है। अब देखो चक जो लगा होगा किस पर लगा होगा, यहाँ पर मोटर की कोई स्पिंडल निकली होगी ना, उसी पर लगा होगा। आपसे पूछता है कि लेथ के जो स्पिंडल है उस पर कैसी थ्रेड कटी होती है, तो आप कहोगे लेथ स्पिंडल पर एक्सटर्नल थ्रेड कटी होती है। कैसी? एक्सटर्नल थ्रेड कटी होती है। और इसी में क्या कसा रहता है, जो आपका चक है वो कसा रहता है। चक कई प्रकार का होता है। फोर जा चक को हम लोग क्या कहते हैं, इंडिपेंडेंट चक। जो थ्री जा चक होता है उसको यूनिवर्सल चक या सेल्फ सेंटरिंग चक कहते हैं। कॉलेट चक जो होता है वो छोटी जॉब की पिंस, सॉफ्ट इत्यादि को पकड़ने के लिए किया जाता है। इसी तरीके से मैग्नेटिक चक होता है जो मैग्नेट के सिद्धांत पर क्या करता है, काम करता है। ठीक है भाई, ये आपका टूल पोस्ट है। टूल पोस्ट के नीचे कंपाउंड रेस्ट है। कंपाउंड रेस्ट का भी, कंपाउंड रेस्ट का उपयोग क्यों किया जाता है, तो आप कहोगे टेपर काटने के लिए। ठीक है, फिर कम उस जो है ये सारी चीजें होती हैं। बताइए भाई, एनपीसीएल महाराष्ट्र का fitter trade कराएं सर, भैया वही तो करा रहा हूँ। ठीक है, और एनपीसीआईएल का प्रीवियस ईयर पेपर एप्लीकेशन में दिया गया है, तो वहां से डाउनलोड करके आप देख लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं कि एक ही दिशा में शाफ्ट के बीच ऊर्जा संप्रेषित करने के लिए बताइए, to transmit transmit energy between shafts in the same direction, यानी कि जो शाफ्ट है उस पर आप पावर का ट्रांसमिशन करना है किस दिशा में, एक ही दिशा में। मान के चलो ये शाफ्ट है, इस पर एक पुली लगी है या गियर लगा दो, कुछ भी लगा दो। इस पर एक शाफ्ट है, इस पर भी आप पुली या गियर लगा दो। अब एक ही दिशा में पावर का ट्रांसमिशन से क्या मतलब है भाई, एक ही दिशा में पावर ट्रांसमिशन का मतलब अगर ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम रही है तो दूसरी वाली शाफ्ट भी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमनी चाहिए, या अगर दूसरी वाली एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम रही है तो दूसरी वाली भी एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमनी चाहिए। तो गियर का उपयोग नहीं किया जाता, बिल्कुल सही है, क्योंकि गियर आप कहोगे जो दो दो मेसिंग गियर होते हैं आपस में, उनकी जो दिशा होती है घूमने की क्या होती है, विपरीत होती है। अगर ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम रहा है इस तरीके से, तो ये किस दिशा में घूमेगा, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमेगा। अगला है बेल्ट व पुली का उपयोग किया जा सकता है, बिल्कुल सही है। देखो बेल्ट में क्या होता है, आप लोगों ने बेल्ट पढ़ा होगा, इस तरीके से मान के चलो मैं आपको ओपन बेल्ट ड्राइव कर रहा हूं, इसमें देखो अगर ये ड्राइवर है ये इस दिशा में घूम रहा है तो जो ड्रिवन है वो भी क्या होगा, इसी दिशा में घूमेगा, तो ये भी ऑप्शन क्या है, बिल्कुल सही है। अगला है चेन स्पॉकेट का प्रयोग किया सकता है, बिल्कुल सही है। चेन स्पॉकेट, स्पॉकेट जो आपने साइकिल में देखा होगा इस तरीके से, ये आपका स्पॉकेट है, इधर आप लगा दो, इधर आप एक स्पॉकेट लगा दो, और यहाँ पे ऊपर इसके ऊपर क्या लगा दो भाई, इसके ऊपर चेन लगा दो, इस तरीके से। इस तरीके से आप क्या कर दो, इस तरीके से आप चेन लगा दो। अब देखिए ये वाला स्पॉकेट अगर इस दिशा में घूमेगा तो ये वाला भी क्या होगा, इसी दिशा में घूमेगा। तो ये तीन चारों तीनों जो ऑप्शन हैं, ये तीनों ऑप्शन क्या है भाई, तीनों ऑप्शन सही हैं। कितने बजे स्टार्ट होता है, दो बजे से स्टार्ट होता है भैया, दो बजे से स्टार्ट होता है। ठीक है, तीनों ऑप्शन आपके क्या है, सही है, बिल्कुल सही है।
चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन वी बेल्ट के संबंध में, वी बेल्ट से संबंधित नहीं है, ये आपको बताना है। वी बेल्ट से संबंधित कथन कौन सा नहीं है ये आपको बताना है। पहला है इसकी देखभाल आसान है, दूसरा है यह एक मजबूत ड्राइव है, ऑप्शन सी है इसमें आवाज व कंपन कम होती है, बिल्कुल सही है। जो ऑप्शन सी है इसमें आपसे क्या कहा कि इसका प्रयोग लंबी दूरी के लिए करते हैं, नहीं, इसका प्रयोग लंबी दूरी के लिए नहीं करते हैं। लंबी दूरी के लिए जो ओपन बेल्ट ड्राइव है उसका प्रयोग करते हैं। कहीं आपने देखी लंबी दूरी के लिए जो है वी बेल्ट? आपने देखा होगा इंजन में देखा होगा, जहां पर रेडिएटर फैन को चलाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। जो शादी वादी में आपके घर जनरेटर आता है आपने वहां पर देखा होगा। बहुत ही कम दूरी पर, कम दूरी पर क्या करने के लिए, पावर ट्रांसमिशन करने के लिए इसका प्रयोग किया जा सकता है। बेल्ट बेल्ट एंड पुली का यूज बोथ डायरेक्शन में किया जा सकता है, बिल्कुल बोथ डायरेक्शन में भाई। लेकिन यहाँ पर ऑप्शन के हिसाब से क्या करोगे, वो तो हमको भी पता है बोथ डायरेक्शन में किया जा सकता है। लेकिन यहाँ पे अगर तुमको कहा है कि बेल्ट व पुली का उपयोग किया जा सकता है, ऐसा तो नहीं कहा कि यहाँ पर बेल्ट और पुली का प्रयोग सिर्फ एक ही डायरेक्शन में घुमाने के लिए। वो तो जब आप क्रॉस बेल्ट ड्राइव कर दोगे, जब आप क्रॉस बेल्ट ड्राइव कर दोगे तो, तो हो ही जाएगा, दिशा क्या हो जाएगी, परिवर्तित हो जाएगी। क्रॉस बेल्ट ड्राइव में अगर ये इस दिशा में घूम रहा है तो ये किस दिशा में घूमेगा, इस दिशा में। लेकिन यहाँ पे क्रॉस और ओपन की बात ही नहीं किया, इसमें कहा कि बेल्ट ड्राइव का उपयोग किया जा सकता है, तो आप कहोगे हाँ बिल्कुल किया जा सकता है। ठीक है, चलिए अगला है, देखिए ये वी बेल्ट है, इस तरीके से आपकी होती है, मैं फिगर ऐसे ही मैंने लगवा दिया था। देखिए इस तरीके से यहाँ पर अंदर भी क्या होते हैं, वी खांचे कटे होते हैं। अच्छा, वी ग्रूव का जो कोण होता है बताओ ये कितना होता है, वी ग्रूव का जो कोण होता है ये कितना होता है, तो आप कहोगे 45 डिग्री होता है। कितना होता है, 45 डिग्री। ठीक है, ये देखो इस गियर से एक प्रश्न है, पहले गियर देख लो कि हेलिकल गियर का प्रयोग कहां पर किया जाएगा, तो आप कहोगे भाप टरबाइन। हेलिकल गियर का प्रयोग कहां पर किया जाएगा, तो आप क्या कहोगे भाई, भाप टरबाइन। ठीक है, चलिए अब देखो हेलिकल गियर क्या है, जैसे मान के चलो ये आपका गियर है, ये आपकी शाफ्ट लगी हुई है। ठीक है भाई, ध्यान से इधर से देख लो, छोटा छोटा ये आपकी शाफ्ट लगी हुई है, इस पर शाफ्ट की एक्सिस ये है, ये आपकी क्या है, शाफ्ट की एक्सिस है। तो इस गियर पर जो दांते कटे होते हैं वो किसी एक विशेष कोण में, शाफ्ट की जो एक्सिस है उसके किसी कोण में क्या कटे होते हैं, टीथ कटे होते हैं। तो यही आपका क्या है भाई, यही आपका है जो है हेलिकल गियर। यहाँ पर फिगर से आप देख लो, ये देखो हेलिकल गियर है, इसमें देखो किसी कोण पर शाफ्ट अगर ऐसे जाएगी तो दांते क्या होंगे, कुछ तिरछे। स्पर गियर में दांते कैसे कटे होते हैं, यहीं पर बना दे रहा हूं। स्पर गियर में जो टीथ कटे होते हैं वो आपके शाफ्ट की अक्ष के समांतर, यानी कि शाफ्ट की एक्सिस ये है, तो इसमें दांते कैसे कटे होंगे, ऐसे कटे होंगे। ये आपका रैक एंड पिनियन है। रैक एंड पिनियन का उपयोग किस लिए किया जाता है, तो आप कहोगे रोटरी मोशन को, रोटरी मोशन को क्या करने में भाई, रोटरी मोशन को लाइन मोशन में, ठीक है, लाइन मोशन में, या इसी का वाइस वर्सा कर दो, इसी का वाइस वर्सा कर दो, लाइन मोशन को रोटरी मोशन में कन्वर्ट करने के लिए भी इसका उपयोग किया जा सकता है। या आपका वर्म गियर है या आपका बेवल गियर है। बेवल गियर से प्रश्न बनता है कहां पर उपयोग किया जाएगा, तो आप कहोगे 90 डिग्री पर पावर ट्रांसमिट करने के लिए। क्या करने के लिए? 90 डिग्री पर पावर ट्रांसमिट करने के लिए इसका उपयोग किया जाएगा। और ये आपका स्पॉकेट गियर है जिसके ऊपर चैन चढ़ी होती है, आप लोगों ने साइकिल में देखा होगा। ठीक है भाई, बताइए आज की क्लास आपको कैसी लगी? अच्छी लगी हो दोस्त एक बार क्लास को लाइक कर देना, चैनल को शेयर नहीं किया तो शेयर कर देना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, ताकि ऐसी ही जो क्लासेस हैं वो आपको हमेशा मिलती रहे। ठीक है, और नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जाता रहे। तो आज की क्लास में इतना ही दोस्त, मिलते हैं कल नए प्रश्नों की श्रृंखला के साथ। क्लास से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।